हेलो माय फ्रेंड्स आज जो है part 2 में लेके आया हूँ। रोपाई का जो मैंने बोला था कि रोपाई का वीडियो मैं लेके आऊँगा तो देखो रोपाई उस दिन मैं कर नहीं पाया किसी काम की वजह से, लेकिन रोपाई के दो दिन बाद का ये वीडियो है। हमने परसों रोपाई कर दी थी तो कल ही इसने मतलब जो है एक, जो इसका कंटिन्यूएशन होता है, जैसे जड़ अपन निकालते हैं उस वहाँ से, उसके बाद हम उसको ट्रीट करते हैं तो मैंने वहाँ पे ट्रीट किया था कुछ केमिकल से। और उसको जड़ें जो हैं वो ट्रीट करने के बाद उनको हमने रोप किया, लगा दिया था खेत के अंदर। वो ट्रीट करने का जो मतलब था उसका ये था कि जब इसको ट्रीट किया जाए तो जो बीज होते हैं ना ट्रीट करने के लिए, वैसे ही इनकी जड़ों को ट्रीट किया था, क्योंकि जैसे कोई फंगस या कोई बैक्टीरिया इसकी जड़ों को ना खाए जब तक वो चले। तो अभी इसके अंदर जो स्मेल थी वो उसकी वजह से इनकी जड़ों के आसपास कोई भी नहीं आएगा, कोई बैक्टीरिया नहीं लगेगा। और देखो यहाँ पे रोपाई कितने अच्छे से हुई है। और ये हमने क्यारी बांधने के बाद ऐसे जो है छोटे छोटे बेड बना दिए थे ऐसे। और ये बेड बनाने के बाद इसके अंदर ही हमने क्या करा था, पानी चालू कर दिया था। मोटर वो लगी हुई है वहाँ से, पाइप के सिस्टम के थ्रू हमने यहाँ पे पानी जो है बहाव विधि द्वारा छोड़ दिया था। फ्लो में जो पानी आता है उससे कर दिया था। ड्रिप का यहाँ पे फालतू हमने खर्चा नहीं करा है, हालाँकि वो ड्रिप जो लगाते हैं वो फालतू नहीं होता है, वो काम का ही होता है, लेकिन हम ड्रिप इतने छोटे खेत में हमने नहीं लगाई है। और पानी जैसे देते गए, पानी के साथ साथ फिर हमने रोपाई करना स्टार्ट कर दी, जिसकी वजह से पानी की कम अगर क्वांटिटी अगर इसको मिलती है तो ये सूख जाता है। इस वजह से हमने पानी के साथ ही इसको रोप दिया है। तो हमारा ये इतना खेत है जो अभी एक बीघा में उधर जो दूर आपको दिख रहा होगा वहाँ पर थोड़ी सी जगह खाली है, तो वो जो जगह खाली है उसके लिए हमारा रोप थोड़ा कम पड़ गया था, तो ये थोड़ा कुछ बचा हुआ है ये भी लगा देंगे। और यहाँ पर मैंने कुछ और बेड तैयार करके यहाँ पर भी बीज डाल दिए हैं और पानी जो है इसको दे दिया है। तो ये भी एक महीने बाद अच्छे से ग्रो अप में आ जाएगा, तो इनको वापस रो जो रोप यहाँ तैयार होगा उसको उखाड़ के ना जो जहाँ जगह खाली है वहाँ पे हम इसको लगा देंगे। तो पूरा का पूरा एक बीघा का ये पूरा टारगेट है कि पूरा एक बीघा में ठंडी के अंदर कितनी इनकम देता है। हम पूरी मेहनत करेंगे, जितना हो सकेगा वहाँ तक हम इसको अच्छे रेट में देने की कोशिश करेंगे। मंडी में जो भाव रहता है उस रेट पे देंगे और देखते हैं कि कितना मुनाफा इसमें आता है। ठीक है, अब इसके अंदर मैंने जो खेत की तैयारी जब करी थी तो मैंने इसमें दो तरह के फर्टिलाइज़र का यूज़ किया था। एक सिंगल सुपर फास्फेट आता है वो डाला था, जिंक जिसके अंदर था, और पोटाश इसमें डाल दिया गया है। अभी दो तीन दिन बाद मैं इसमें सल्फ़र डाल दूँगा। ठीक है, तो ये तीन चीज़ें की जो है वो आपको पहले स्टार्टिंग में डाल देना है, जैसे मैंने डाला है वैसे आप भी डाल सकते हैं। और जब इनकी जड़ अच्छे से चालू हो जाएगी, जब ये पूरा पौधा अच्छे से ग्रो अप करेगा और इसमें से नए फ्रूटिंग स्टार्ट हो जाएगी, तब मैं इसमें डीएपी, थोड़ी सी डीएपी इनके जहाँ पे जहाँ पे पौधा है उसके थोड़ा सा पास में डालते डालते पूरा खेत में डाल दूँ ऐसे।
उसकी वजह से ये क्या करेगा, एकदम ग्रो होगा। और थोड़े टाइम बाद मैं यूरिया भी डाल दूँगा, जैसे जैसे टाइम बीतता जाएगा तो उसका भी मैं वीडियो लेके आ जाऊँगा, ठीक है? तो आज part 2 में इतना ही। और ये मैंने आपको बता ही दिया है कि यहाँ नर्सरी है और नर्सरी जब ग्रो अप हो जाएगी तो वो वहाँ पे शिफ्ट कर देंगे, वो पूरा एक बीघा का है। और ठीक है, इतनी डिटेल थी। Okay, bye bye.